हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमेश अरोड़ा और आज के इस लेक्चर के अंदर हम लोग देखने वाले हैं फाइव एक्सिस में किस तरीके से इस मॉडल का हम टूल पाथ जनरेट कर सकते हैं। तो इसको आप एप्लीकेशन से मैन्युफैक्चरिंग में लेके जाएं और यहाँ पे आने के बाद मैंने क्या किया, सबसे पहले मैं वर्क पीस में जाता हूँ और वर्क पीस में इस पार्ट को डिफाइन कर लेते हैं। ये हमारा पार्ट हो गया। ब्लैंक मैं यहाँ पे डिफाइन नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ टूल पाथ जनरेट करूँगा और फिनिशिंग का टूल पाथ इसके अंदर आपको बना के दिखाऊंगा। फिर हमें टूल चाहिए होगा, तो टूल के लिए मैं एक बॉल मिल टूल यूज़ करने वाला हूँ, सिक्स का सिक्स का बॉल मिल, फिफ्टीन की फ्लूट लेंथ ले ली और इसको लेंथ सिक्सटी फाइव के आसपास। इसके बाद होल्डर में जाते हैं और होल्डर क्रिएट कर लेते हैं फिफ्टीन एल डी, लेंथ लगभग forty five, upper dia thirty five, okay. फिर ऐड करते हैं और सेकंड वाला हमें मिल जाएगा। तो ये टूल मैंने एक बना लिया है। इंसर्शन को फाइव डाल दिया, एक टूल मेरा तैयार हो गया है। इस टूल की मदद से मैं इसके ऊपर मल्टी एक्सिस operation करने वाला हूँ। तो मल्टी एक्सिस में आ जाइए और मल्टी एक्सिस में मैं वेरिएबल कंटूर भी यूज़ कर सकता हूँ और वेरिएबल स्ट्रीम लाइन भी। तो फिलहाल हम वेरिएबल स्ट्रीम लाइन यूज़ करने वाले हैं। तो प्रोग्राम और टूल मैंने सेलेक्ट कर लिया, वर्क पीस सेलेक्ट कर लिया और ये फिनिशिंग का ऑपरेशन है। ओके, यहाँ पे जाके कटिंग एरिया मैंने ये ग्रीन वाला जो है ये सिलेक्ट किया, मेरा कटिंग एरिया। स्ट्रीम लाइन में जाते हैं, ऑटोमेटिकली लाइंस को डिटेक्ट कर लेगा, अदरवाइज हमें खुद से इसकी लाइंस को डिफाइन करना पड़ेगा जो कि इसकी फ्लो कर्व है, तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्रॉस कर्व ऑलरेडी यहाँ पे आ गए हैं। अब हम जाते हैं यहाँ से कट की डायरेक्शन, और कट की डायरेक्शन मैंने यहाँ से पिक करी, इस डायरेक्शन में कटिंग करेगा और ये जिग में जा रहा है सिक्सटी, और यहाँ से हम टॉलरेंस भी डिफाइन कर देते हैं। ओके, प्रोजेक्शन वेक्टर तो टूल एक्सेस ही रखिए, और जो टूल एक्सेस है इसको हम ले लेते हैं इंटरपोलेट वेक्टर। इंटरपोलेट वेक्टर जब आप लेंगे तो आप यहाँ से देखिए आपको बहुत सारे वेक्टर्स के पॉइंट मिलेंगे। आप जैसे क्लिक करेंगे उसकी पोजीशन आ जाएगी कि टूल कहाँ पे है। तो मैं फ़िलहाल क्या करने वाला हूँ, नीचे के जो पॉइंट हैं ये गलत हैं तो इनको मैं डिलीट कर देता हूँ, मुझे इतने सारे नहीं चाहिए, मैं खुद से डिफाइन करूँगा। सिर्फ आप यहाँ से फोर पॉइंट को छोड़ दीजिएगा।
अब मैं आपको दिखाता हूँ ये फोर पॉइंट कौन कौन से हैं। पहला पॉइंट ये है, दूसरा नीचे का आ गया एंड, फिर तीसरा पॉइंट ये हो गया और चौथा पॉइंट ये हो गया, राइट। ये भी एक एक्स्ट्रा है, इसको भी डिलीट कर दिया। अब पहले पॉइंट पे आते हैं। पहला पॉइंट देखिए क्या आपको ठीक लग रहा है। माना आप चाहते हैं थोड़ा सा और सीधा हो जाए तो मैं यहाँ से जाता हूँ और इसको मैंने कर दिया व्यू की डायरेक्शन में, तो व्यू की डायरेक्शन में यहाँ से सेकंड पॉइंट यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे जब जाएं तो टूल यहाँ पे भी सीधा मेरी तरफ आए, राइट। फिर next third point, third point भी यहाँ से लगभग सीधा चलना चाहिए, तो व्यू के साथ ओरिएंट कर दीजिए। और फिर जो फोर्थ वाला पॉइंट है इधर, ये पॉइंट भी हम ओरिएंट कर देते हैं, राइट। इसके अलावा भी अगर आप चाहिए तो यहाँ से इसे आप मूव कर सकते हैं। फिलहाल मैंने चार ही पॉइंट लिए हैं, ओके करते हैं। और अब आप जनरेट करिए, थोड़ा सा टाइम लेगा ये जनरेट होने में। तो ये मेरे पास आ गया है, तो कुछ अजीब सा आ रहा है। तो इसमें जाके मैं दो चेंजेस करने वाला हूँ। नंबर एक, मैं इसे जिग जैग को जिग करूँगा, जिग जैग को मैंने जिग ले लिया, ओके। दूसरा, नॉन कटिंग मूव ठीक नहीं आ रहे हैं तो नॉन कटिंग मूव में जाते हैं। नॉन कटिंग मूव में रैपिड एंड ट्रांसफ़र में जाके मैंने लिया यहाँ से बाउंडिंग बॉक्स, ओके। और कटिंग में ठीक है, यहाँ से कुछ भी नहीं, ओके। और जनरेट दोबारा से करिए, अब ये आ गया है। और इसको एक बार प्ले करके देखते हैं ये किस तरीके से आ रहा है, किस तरीके से वर्क कर रहा है। ये अभी कुछ ठीक नहीं आ रहा, राइट। इसे स्टॉप करते हैं, ओके। और यहाँ से मैं जाता हूँ इंटरपोलेट वेक्टर में और यहाँ पे फोर पॉइंट थे, मैं एक और पॉइंट लेता हूँ। फर्स्ट पॉइंट ये था, सेकंड मैंने एक पॉइंट और लिया और पॉइंट मैंने इस एज पे डिफाइन किया। टूल मेरा यहाँ पे आ गया है, आप इसे ओरिएंट कर लीजिए।
ठीक, इसके बाद एक पॉइंट और चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट मैं यहाँ बीच में कहीं ले लेता हूँ और टूल की पोजीशनिंग देख लीजिए, ठीक आ रहा है, हाँ ये ठीक ही लग रहा है, ऐड। और नेक्स्ट पॉइंट मैं कुछ इधर वाली एज पे बीच में लेता हूँ, ओके। और इसको मैं कैसे लूँ, ये प्रॉपरली आ नहीं पा रहा, यहाँ से रखते हैं और इसको कर देते हैं यहाँ से, गलत हो गया, क्लिक करते हैं, ये नहीं, एक और ऐड पॉइंट और यहाँ से इसे नॉर्मल, तो एक दो तीन चार पाँच छः और ये, ये वाला भी, भी गलत आ रहा है, तो ऐड करते हैं ये वाला पॉइंट, इसे कर देते हैं हम, ये उधर जा रहा है, I don't know ऐसा क्यों कर रहा है, तो मैं मैनुअली इसे ठीक कर लेता हूँ, कोई बात नहीं। आप यहाँ पे आइए, अब यहाँ से इसे ऊपर की तरफ लेते हैं, इधर से आ जाइए, इधर से घुमा लेते हैं, राइट। अब बीच में आ गया है ये, और ओके, फिर से जनरेट करके देखेंगे। इंटरपोलेट वेक्टर के अंदर आप वेक्टर की, टूल के वेक्टर की डायरेक्शन खुद से डिफाइन कर सकते हैं और इसके अंदर मल्टीपल पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं, राइट। कुछ इस तरीके से आ रहा है, चला के देखा जाए तो ये अभी फ़िलहाल में हमारा प्रॉपरली आ गया है। अब अगर मैं चाहूँ कि मैं इसे मशीन पे माउंट करके उसके बाद इसे चला के देखना चाहता हूँ, तो हम क्या करेंगे, आपको यहाँ से जाना है और यहाँ से जेनरिक मशीन में जाके एडिट करेंगे और क्लिक करिए रिट्राइव मिलिंग, और यहाँ से हम ले लेते हैं हेडर 9 5 एक्सिस बी टेबल, और इसको आप प्लेस कर दीजिए जैसे असेंबली में करते हैं, जैसे आपने बाकी सबको किया होगा। ओके, ये आ गई मशीन।
और यहाँ से जाते हैं हम मशीन सिमुलेशन। मशीन सिमुलेशन में इसे ऑन करते हैं, शो मशीन स्टेटस, और अब प्ले करके देखा जाए। स्पीड एक्स वाई जेड और बी और सी। तो उम्मीद है आपको ये प्रॉपरली समझ में आ गया होगा। अगर कोई क्वेरीज है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आ रही है आपको तो प्लीज़ पॉजिटिव फीडबैक दीजिए। Thank you.